कपास की कीमतों में पिछले कुछ समय से आ रही तेजी थमी है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कपास की कीमतों में कुछ उतार चढ़ाव शुरू हो गया है, लेकिन बाजार जानकारों, उद्योग और स्टॉकिस्टों ने स्पष्ट कर दिया है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार की स्थितियाँ कीमतों के अनुकूल है। ऐसे में अनुमान है कि देश में कीमतें आगे और बढ़ सकती हैं। आइए कपास की कीमत से शुरुआत करते हैं। देश के बाजार में कपास की कीमतें पिछले दो दिनों में फिर से सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ गई हैं। देश के ज़्यादातर बाजारों में कपास की कीमत औसतन बहत्तर सौ रुपये तक पहुँच गई है। इसीलिए बाजार सात हज़ार से सात हज़ार चार सौ रुपये के बीच कारोबार करता दिखाई दे रहा है। लेकिन देश के ज़्यादातर बाजारों में अधिकतम कीमत पिचहत्तर सौ रुपये के पार चली गई है, लेकिन औसत कीमत चौहत्तर सौ रुपये है। बाजार जानकारों की माने तो अगले दो से तीन सप्ताह में मौजूदा औसत कीमत 200 से 300 रुपये तक बढ़ सकती है और औसत कीमत पिचहत्तर सौ रुपये के पार पहुँच सकती है। अब अगर आवकों की बात कर ली जाए तो कल यानी शुक्रवार 23 फरवरी को महाराष्ट्र की मंडी में आवक एक लाख बारह हजार छः सौ गांठ रही, यानी कल की तुलना में आवक स्थिर रही। वहीं महाराष्ट्र में बाजार में एंट्री सबसे ज़्यादा देखने को मिली। प्रदेश में आ, कल किसानों ने अठतीस हजार सात सौ गांठ कपास बेची, यानी देश के बाजारों में कुल आमदन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में देखने को मिल रही है। महाराष्ट्र में कपास की आमद करीब पैंतीस फीसद रही है। गुजरात में छत्तीस हजार चार सौ गांठ कपास का आयात भी किया गया है, यानी देश के बाजारों में कपास की कुल आवक का सतासठ फीसदी इन्हीं दो राज्यों में बिकता हुआ दिखाई दिया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अगर कपास की कीमतों की बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कॉटन की कीमत चौरानवे सेंट प्रति पाउंड पर पहुँच गई है। रुपए में यह कीमत सोलह हजार आठ सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल है, लेकिन भारतीय वायदा बाजार में यही कीमत साठ हजार चार सौ रुपये के आसपास कारोबार करती दिखाई दे रही है। वैसे देखा जाए तो क्विंटल में यह कीमत सोलह हजार नौ सौ रुपये है। दूसरे शब्दों में वायदा में अंतर्राष्ट्रीय बाजार और घरेलू बाजार में कपास की कीमतें लगभग एक स्तर पर आ गई हैं। लेकिन वहीं अगर विश्व बाजार में प्रत्यक्ष खरीद मूल्य और देश में प्रत्यक्ष खरीद मूल्य की तुलना करें तो आज भी भारतीय कपास सस्ता है। हमारा कपास दो हज़ार दो सौ पचास रुपये यानी बाईस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल सस्ता है। इसीलिए भारतीय कपास की मांग बनी हुई है, जिसके चलते कीमतों में सुधार की उम्मीद देखने को मिल सकती है। और जानकार मानकर चल रहे हैं कि आने वाले दिनों में कपास की कीमतों में सुधार बन सकता है। मौजूदा हालात में कॉटन की कीमतें और भी बढ़ने की उम्मीद और ज़्यादा तेज हो चुकी है और बाजार जानकारों का कहना है कि मार्च महीने में कॉटन पिछहत्तर सौ रुपये के स्तर को पार कर सकता है। इसीलिए कपास बाजार के जानकारों का अनुमान है कि अगर किसान अपना कपास बाजार की समीक्षा करके दो या तीन चरणों में बेचेंगे तो ये फायदे का सौदा होगा। Bureau report, market times TV.